तो इस वीडियो में जो हम कोरियन लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Pohang Steelers versus Ulsan Hyundai के बीच। मैच का वेन्यू होगा पोहांग, दिन में 3:30 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब मैं आपको इन दोनों क्लब्स के बारे में बताता हूँ। तो दोस्तों जो उल्सान हुंडई है ये एक टॉप का क्लब माना जाता है कोरियन लीग में और हर सीजन ये जियानबुक के नीचे यानी कि नंबर टू पोजीशन में फिनिश करता है। ऑल्दो इस सीजन ये टाइटल रेस में जियानबुक को टो टू टो फाइट दे रहा है। आप देखिए नंबर वन पोजीशन में उल्सान है और नंबर टू पोजीशन में जियानबुक है और दोनों के बीच में सिर्फ एक पॉइंट का फर्क है। 55 पॉइंट उल्सान के हैं और 54 पॉइंट जियानबुक के हैं। अच्छा 29 मैचेस में सैंतालीस गोल मारे हैं, 47 गोल मारे हैं और सिर्फ 32 कंसीड किए हैं, यानी कि अटैकिंग वाइज और डिफेंसिव वाइज दोनों उल्सान ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। बात करें पोहांग स्टीलर्स की, पोहांग स्टीलर्स अभी प्रॉपर मिड टेबल में है, नंबर सिक्स पोजीशन में, 28 मैचेस में 29 इन्होंने डिसेंट गोल स्कोर किया। ऑल्दो इनका डिफेंस अच्छा है, 30 गोल सिर्फ कंसीड किया, 39 इनके पॉइंट है। पोहांग के लिए तो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच है नहीं क्योंकि ये अब टाइटल रेस से लगभग लगभग बाहर ही हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों उल्सान हुंडई के लिए मैच बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ पे ये पॉइंट्स ड्रॉप करते हैं तो जियानबुक इसका फ़ायदा उठा सकते हैं और जियानबुक के आगे के मैचेस मैं देख रहा था ईजी हैं बहुत, तो जियानबुक टाइटल रेस में इनसे काफ़ी आगे निकल सकती है। इस वजह से टाइटल पॉइंट ऑफ व्यू से यानी कि कोरियन लीग जीतने के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच है उल्सान हुंडई के लिए होने वाला है। तो यहाँ पे 100% उल्सान हुंडई जीतना चाहेगी, प्लेयर्स लोगों के मोटिवेशन भी इस मैच में हाई उनके होने वाले हैं। ऑल्दो पोहांग पूरी तरह से केपेबल है उल्सान हुंडई को हराने में, लेकिन स्टिल इस मैच में मेरे अकॉर्डिंग फेवरेट्स उल्सान हुंडई होने वाली है। फिलहाल के लिए हम रिसेंट फॉर्म देखते हैं तो लास्ट तीन मैचेस पोहांग के कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं गए, गोललेस ड्रॉ है, वन जीरो विक्ट्री है, उसके बाद पिछले मैच में दो एक लॉस है, यानी कि अप एंड डाउन सी फॉर्म है। और उल्सान हुंडई के आप देखेंगे तीन दो से विक्ट्री है, गोललेस ड्रॉ है, उसके बाद बीच में AFC champions league match खेला, उसके बाद ये भी दो एक से डेगू से हारे हैं। तो देखा जाए दोनों टीम्स अपना लास्ट मैच डेगू नाम के क्लब से हार के आ रही है और दोनों की रिसेंट फॉर्म कंसिस्टेंट अच्छी नहीं चल रही है, अप एंड डाउन सी रिसेंट फॉर्म है। अभी के लिए इन दोनों क्लब्स के बीच इस सीजन ऑलरेडी दो मैचेस हो चुके हैं। पहला वन वन से नैरो ड्रॉ रहा था और दूसरा एक नैरो विक्ट्री हुई थी वन नील से उल्सान हुंडई की। अभी के लिए रिसेंट फॉर्म वाइज भी थोड़ा सा मैं यहाँ पे उल्सान हुंडई को ही एस दे रहा हूँ। तो फिलहाल दोस्तों इस मैच में जैसा मैंने स्टार्टिंग में ही बताया, फेवरेट्स स्मॉल लीग में हम उल्सान हुंडई को ही करेंगे। हाई चांसेस है आपका अपोनेंट भी उल्सान हुंडई फेवर लेके ही टीम लाएगा, बिकॉज इनके लिए एक do or die must win match है। और आप देख रहे हैं अगर कोई टीम पॉइंट्स टेबल में नंबर वन पोजीशन में है तो ऑब्वियस सी बात है कि वो पूरे सीजन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही होगी। पोहांग पूरी तरह से केपेबल है एक अपसेट प्रोड्यूस करने में, तो ग्रैंड लीग में आप कुछ टीम श्योरली पोहांग फेवर की भी ले जाइएगा। फिलहाल हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। लिंक है Telegram का डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, पहले हम फेवरेट्स उल्सान हुंडई की बात करेंगे तो इनके हम पिक करेंगे मैक्सिमम प्लेयर्स यानी कि सात, और पोहांग स्टीलर्स के पिक करेंगे सिर्फ चार प्लेयर। तो ली चोंगयोंग इस मैच में डाउटफुल है, जे हियोंग वो इनके गोलकीपर होने वाले हैं, चार इनके डिफेंडर होंगे, ताई किम, किम के ही, बुल्थुइस और होंग चुल। अभी के लिए मैं सजेस्ट करूंगा उल्सन हैवी डिफेंस लेके आप चलिए, क्योंकि किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए भी बैक करना होगा, मैं उल्सन को जाऊंगा। ऑल्दो मुझे लग रहा है दोनों साइड से गोल आ सकते हैं, स्टिल किसी टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मेरे मेरे अकॉर्डिंग वो उल्सन की ज़्यादा आ सकती है, तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ उल्सन हैवी डिफेंस लेके चलिए। और हाई चांसेस आपका अपोनेंट जो होगा वो भी उल्सन हैवी डिफेंस लेके आएगा। कुछ कुछ बंदे होंगे जो फोर मेंबर में रिस्क लेते हैं, हो सकता है वो पूरा पोहांग डिफेंस लेके आए, लेकिन I think most of the time Ulsan heavy defence ही आपको मिलेगा अपोनेंट का भी। तो मिनिमम तीन तो आप श्योरली इनके डिफेंडर पिक कीजिए, चारों पिक करते हैं वो भी अच्छी स्ट्रेटेजी रह सकती है। अभी के लिए चारों पिक करने तो चारों सेफ है, अगर आपको कोई तीन ले आने तो मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे टाई किम। दोस्तों आप इनके असिस्ट पोटेंशियल देखना बहुत अच्छा है। यहाँ पे आप देखिए किम टाई हुआन के पांच असिस्ट है इस सीजन में, और ये कोरियन नेशनल टीम के लिए भी खेले हैं। असिस्ट पोटेंशियल अच्छा है, डिफेंसिव वर्क करते हैं, नंबर वन चॉइस है। नंबर टू चॉइस मेरी होंग चुल है। होंग चुल भी इनके काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है, ये भी कोरियन नेशनल टीम के लिए खेले हैं। असिस्ट पोटेंशियल इनके पास भी अच्छा है, गोल भी कर सकते हैं और डिफेंसिव वर्क भी अच्छा खासा करते हैं, क्लीन शीट होने में उसके पॉइंट देंगे। इवन कुछ कुछ ये अपनी टीम से फ्री किक वगैरह भी लेते हैं। तो ये दोनों फुल बैक्स मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा। नंबर थ्री चॉइस मेरी रहेंगे बुलथुइस। इवन दो की ही का जो किम की ही है इनका सिलेक्शन हाई है, लेकिन मैं स्लाइटली पहले बुलथुइस को एस दूंगा बिकॉज ये हेडर्स में बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। आप चाहे किम की ही के साथ भी जा सकते हैं। अगर आपको कोई तीन ले आने, ये दो मैं मस्ट पिक कह रहा हूँ, बाकी इन दोनों में फिफ्टी फिफ्टी कॉल है। आपको बुलथुइस के जाना है साथ जाना है या आपको किम की ही के साथ जाना है। अभी के लिए मैं क्या है चारों ही पिक करने वाला हूँ। अगर तीन ले जाने मैंने आपको बता दिया। डू जाई वन खेलेंगे डिफेंसिव मिडफील्ड रोल में, मे बी इनसे अभी अच्छे ऑप्शंस मिल रहे हैं। स्टिल अगर आपको लग रहा है कि नैरो वन नील या गोललेस ड्रॉ टाइप की स्कोर लाइन होती है, कंसीडर कर सकते हैं, अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं। लेकिन अभी के लिए मेरे को इनसे अच्छे ऑप्शंस मिल रहे हैं तो अभी के लिए मैं इनको इग्नोर करूंगा। अब यून बित गरम करके जो प्लेयर है दोस्तों, वो इस टीम का one of the best player है। ऑल्दो ये सीजन उतना अप टू द मार्क नहीं गया है, तीन गोल और चार असिस्ट है, लेकिन पास्ट में इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे परफॉर्मेंसेस पुट इन किए हैं, सिलेक्शन बहुत आई है, श्योरली पिक करूंगा। इसके साथ एक और चीज़ है, इस टीम का जो मेन पेनल्टी टेकर था इस सीजन हिंटर सियर, वो अब बुंदेसलीगा सेकंड डिवीजन में चले गया है। तो उनके प्लेस में जिन जिन बंदों ने पेनल्टी लिया है, एक लिया यून बिट गरम ने, एक लिया ली डोंग जुंग ने। तो हाई चांसेस है पेनल्टी टेकर भी इन दोनों में से कोई एक होगा, और इस टीम का फ्री किक टेकर तो यून बिट गरम ही है। तो बिट गरम हंड्रेड परसेंट मैं यहाँ पे भी करने वाला हूँ। एक बहुत अच्छा कैप्टन वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी रहेगा। ऑल्दो मैं देख रहा था कैप्टनसी सिलेक्शन बहुत आई है, लेकिन श्योर नहीं हूँ कि मैं इनको कैप्टन करूँ, हो सकता है मैं इनको शायद वाइस कैप्टन करूँ। सेफ जाना है, आप इनको कैप्टन कर लीजिएगा। अब ली डोंग जुंग इस टीम का इस सीजन का अभी तक का बेस्ट प्लेयर है, top goal scorer with nine goals और दो असिस्ट है। तो ली डोंग जुंग भी हंड्रेड परसेंट हम पिक करेंगे, बंदा सबसे ज़्यादा गोल मार रहा है टीम में, तो इंपॉर्टेंट वैसे ही हो जाता है, दो असिस्ट भी है। तो बिट गरम और ली डोंग जुंग हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा। और एक और प्लेयर है क्वाजाई शिवली, क्वाजाई शिवली भी दोस्तों मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा। जॉर्जियन इंटरनेशनल है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंसेज रिसेंट पास्ट में किया है, छः गोल तीन असिस्ट इनके भी है। तो ये तीन प्लेयर मैं यहाँ से श्योरली ले आऊँगा और ये चार इनके डिफेंडर ले आऊँगा। इन केस अगर आप थ्री फोर का कॉम्बिनेशन ले जा रहे हैं, देन कोई तीन आप इनके डिफेंडर ले गए, तीन ये ले गए। अब एक चॉइस आपकी है, आपको हुन ओ सी यू के साथ जाना है या आपको वोन डाई यू के साथ जाना है, ये पूरा आपका कॉल रहेगा। अब मैं आपको बताता हूँ, आई यून जो ये प्लेयर है ये बहुत इनकंसिस्टेंट प्लेयर है, कुछ ज़्यादा खास किया नहीं, जल्दी सब्सिट्यूट भी हो जाता है, तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना, अभी के लिए एसएल में इग्नोर करते हैं। अब ये जो सी हुन ओ नाम का प्लेयर है इनके फॉरवर्ड सेक्शन में, इस बंदे का अगर मैं आपको स्टेट दिखाऊँ तो इन्होंने दो गोल मारे हैं, लेकिन ये दो गोल इन्होंने कंसिस्टेंट बेसिस में नहीं मारे हैं, मतलब चार पांच मैच में एक बार स्कोर करते हैं। अगर आपको लग रहा है स्कोर करेंगे देन ओनली पिक कीजिएगा, अभी के लिए सिलेक्शन का मैं मैं इग्नोर करूंगा। ऑल्दो आई थिंक जहाँ तक मुझे याद है रिसेंटली एएफसी चैंपियंस लीग या किसी मैच में इनका एक गोल आया है, तो ये वाला कॉल आपका है। अभी के लिए मैं ट्रस्ट नहीं कर रहा, अगर आप ट्रस्ट करते हैं आप श्योरली इनके साथ जा सकते हैं। उस केस में आप इनका एक डिफेंडर दोनों सेंटर बैक में से कोई एक सेक्रीफाइस कर सकते हैं। अभी के लिए मे बी मैं इनको पे इन पे ट्रस्ट नहीं कर रहा हूँ। तो ओवरऑल ये उल्सन हुंडई की प्रोबेबल इलेवन है। इंपॉर्टेंट प्लेयर सभी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए, सभी प्लेयर्स के बारे में बता दिया। और ये अभी तक के इनके इस सीजन के स्टेट है, ये स्टेट आपको टीम क्रिएट करने में काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेज हम Telegram Channel में कवर करते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो आप जो है Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। थ्री के से ज़्यादा सब्स वाला चैनल आपको मिल जाएगा। इसके साथ ही यूट्यूब चैनल भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसी फुटबॉल मैचेस के प्रीव्यू वीडियोस इसी यूट्यूब चैनल में मैं पोस्ट करने वाला हूँ। पोहांग स्टीलर्स की बात करते हैं, इन सेंग हियोप जो कि इस टीम का टॉप स्कोरर है ये डाउटफुल है, और ताशी एक और अटैकिंग प्लेयर डाउटफुल है। तो देखें तो ह्योंग मुन इनके गोलकीपर होने वाले हैं, ये इंपॉर्टेंट होंगे, आई थिंक अच्छे सेविंग पॉइंट्स दे सकते हैं, तो अभी के लिए मैं इनको रिकमेंड करूंगा। चार इनके डिफेंडर है, पार्क, ग्रांट, वान क्यू और रियून शिन। अभी के लिए इन चारों में मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे वान क्यू, बिकॉज एक तो इनका सिलेक्शन बहुत हाई है, दूसरा ये बहुत इंटरसेप्शंस करते हैं, ऑल्दो टैकल्स नहीं करते, इंटरसेप्शन बहुत करते हैं, और क्या भरोसा अगर रैंडम हेडेड गोल मार दे तो हमारा मैच खत्म हो सकता है, क्योंकि इनका सिलेक्शन लगभग 85% के आसपास मैंने देखा, और हाई चांसेस है आपका मोस्ट ऑफ द अपोनेंट लाएगा। अगर आपके अपोनेंट के पास हुआ, आपके पास नहीं हुआ और इसने हेडर में गोल मार दिया तो हमारा वहीं पे मैच खत्म हो जाएगा। इस वजह से अभी के लिए किसी एक के साथ जाना है, आप इनके साथ जा सकते हैं। ऑल्दो इन एस पार्क और रून शिन भी डिसेंट है, ग्रांड भी अच्छे हैं वैसे, लेकिन वही वाली बात है यहाँ पे पोहांग फेवरेट्स नहीं है, तो हम इनके इतने डिफेंडर पिक नहीं करेंगे। अभी के लिए मैं वन क्यू के साथ जा रहा हूँ, देन मे बी आप इनके दोनों फुल बैक में किसी एक के कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको एक से ज़्यादा डिफेंडर ले जाने हैं, बिकॉज मैं यहाँ पे उल्सन हैवी डिफेंस लेके जा रहा हूँ, तो इनके डिफेंस में ज़्यादा स्पॉट मेरे पास नहीं बच रहे। अब क्वांग हुन खेलेंगे डिफेंसिव मिडफील्ड में, मे भी इग्नोर कर सकते हैं, इनसे अच्छे ऑप्शन मिल रहे हैं, लेकिन सिन जिन हो इस टीम का one of the best player है। ये बंदा डिफेंसिव वर्क तो करता ही है, और आपको मैं स्टेट दिखाऊं, एक गोल और पांच असिस्ट भी है। एक डिफेंसिव मिडफील्डर होते हुए इन्होंने पांच असिस्ट दिए है, गोल मारा है, तो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और I think without goal assist भी अच्छे खासे पॉइंट देगा, सिलेक्शन भी आई है, तो सिन जिन हो को मैं यहाँ पे श्योरली रिकमेंड करूंगा मिडफील्ड सेक्शन से। अब इनके जो फॉरवर्ड फोर है उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है सेंग वो कैंग। सेंग वो कैंग या के सेंग वोन, कुछ भी आप कह सकते हैं। इस बंदे ने पिछले सीजन लगभग 12 गोल 7-8 असिस्ट किए थे। वैसे ये एज अ लेफ्ट बैक है, लेकिन ये अब एडवांस पोजीशन में खेल रहा है थोड़ा लेफ्ट विंगर। तो यहाँ पे आप देखिए इस सीजन भी ये बंदा दो गोल छः असिस्ट कर चुका है। और अभी क्या है ना, हाई चांसेस है इस बार इनका मेन पेनल्टी टेकर भी सेंग वो कैंग ही हो सकता है, क्योंकि आई थिंक इस बार टाशी ने एक पेनल्टी ली थी वो अभी डाउटफुल है, और एक पेनल्टी सेंग ह्योम ने ली थी, ये दोनों डाउटफुल है। अगर ये दोनों नहीं खेले तो आई थिंक हाई चांसेस है सेंग वो कैंग, because ये सीनियर प्लेयर भी है, इस टीम का पेनल्टी टेकर भी हो सकता है और फ्री किक भी यही लेता है। तो इस वजह से सेंग वो कैंग को मैं हंड्रेड परसेंट यहाँ पे पिक करने वाला हूँ और डिसेंट डिफेंसिव वर्क भी ये करता है। तो सेंग वो कैंग इंपॉर्टेंट है, सिन जिन हो इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं क्वेसिक और पलासियोच की। दोस्तों क्वेसिक अच्छा प्लेयर है लेकिन कुछ ज़्यादा खास किया नहीं है, सिलेक्शन परसेंटेज भी बहुत कम है। आई थिंक अभी तक एक आधी गोल मारा है बीस मैचेस में, तो इतने में हमें ट्रस्ट इन पे कैसे करेंगे आप ही देखिए। मैं तो अभी के लिए ट्रस्ट नहीं कर रहा हूँ, ऑल्दो फॉरेनर प्लेयर है, कोरियन प्लेयर नहीं है, बाहर का प्लेयर है, ठीक ठाक कर सकता है, लेकिन अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ। पलासियस पेस अच्छी है लेकिन इस सीजन पूरा अभी तक ये भी फ्लॉप रहा है, इन्होंने भी एक भी गोल एक भी असिस्ट नहीं किया, लेकिन recently AFC Champions League matches में इनका गोल असिस्ट आया। अगर आपको ट्रस्ट करना है आप पलासियस पे कर सकते हैं, क्योंकि पलासियस के पास पेस अच्छी है, मैंने इनका मैचेस देखे हैं पहले, और past season I think last season में इन्होंने छः गोल या चार असिस्ट ऐसी ही परफॉर्मेंस किए थे, तो गोल असिस्ट मानने में केपेबल है, लेकिन वही वाली बात है थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म है। अगर पिक करना है श्योरली कर सकते हैं। आई थिंक मैं क्वासिक से पहले पलासियस को प्रीफर करूंगा देन क्वासिक, लेकिन पलासियस का ऐसा है सिक्सटी सिक्सटी फाइव मिनट में हर मैच में सब्सिट्यूट हो जाते हैं, लेकिन अगर इनका दिन हुआ इतने में केपेबल है एक गोल दो तीन असिस्ट या दो गोल एक असिस्ट ऐसे परफॉर्मेंसेस पुट इन करने में, तो पलासियस का कॉल आपका है, आपको ट्रस्ट करना है आप पिक कर सकते हैं, नहीं करना आप इग्नोर कर सकते हैं। ली सियोंगमो इनके फॉरवर्ड होंगे, सिर्फ दो असिस्ट हैं, इनको भी मैं उतना ट्रस्ट नहीं करता, आप चाहे इनके साथ भी जा सकते हैं, फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड हैं, एक आध क्वालिटी बॉल मिलती है तो श्योरली बंदा फिनिश कर सकता है। इन पे भी अभी के लिए फिफ्टी फिफ्टी कॉल है। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ से जो निकल के आए, गोलकीपर आई थिंक इंपॉर्टेंट है, सिन जिनो, सेंग वो कैंग और वांग क्यू, ये मेरे चार प्लेयर इंपॉर्टेंट है। थोड़ा अलग जाना है, पलासियस के साथ जा सकते हैं, फॉरवर्ड के साथ जा सकते हैं, या अगर आपको वैंग क्यू नहीं लेने इनके फुल बैक में किसी एक को प्रीफर कर सकते हैं। तो ये पोहांग की प्रोबेबल इलेवन है, लगभग सभी चीज़ें सभी सिनेरियोज बता दिए। बाकी I think penalty taker Sang वो कैंग हो सकते हैं अगर इन दोनों में कोई स्टार्ट नहीं करता, आई सेंग योब और टाशी में, हालांकि मैं अभी के लिए श्योर नहीं हूँ। तो बाकी ये अभी तक के इनके इस सीजन के स्टैट है। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं जा रहा हूँ स्लाइटली उल्सन को मैं यहाँ पे फेवर कर रहा हूँ, बिकॉज उनके लिए एक डू और डाई सा मैच है, क्योंकि अगर वो यहाँ पे स्लिप करते हैं तो टाइटल रेस में वो पीछे हो सकते हैं। तो फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है टू वन उल्सन या one nil narrow Ulsan victory की है। ऑल्दो फिर कह रहा हूँ ग्रैंड लीग में पोहांग फेवर की टीम बनाइएगा, पोहांग पूरी तरह से अपसेट करने में केपेबल है। तो फिलहाल जो मेरी डेमो रफ टीम है उसमें मैंने गोलकीपर पोहांग के लिए, उल्सन के मैं चार डिफेंडर और यहाँ से भी मैंने एक डिफेंडर ले लिया। इन केस अगर रैंडम क्लीन शीट होती है तो ये वाला बंदा हमें उल्टा क्लीन शीट के पॉइंट भी दे सकता है अगर रिवर्स क्लीन शीट आती है पोहांग की। तो फिलहाल यहाँ से मैंने ख्वाजा शिवली लिया, यूटबिन गरम लिया और ली डोंग जोंग लिया जो इनके मेन अभी के लिए फॉरवर्ड है, और यहाँ से मैंने के सेंगू और सिन जिन लिया है। मेरे अकॉर्डिंग अगर आप उल्सन फेवर कर रहे हैं तो ये दोनों प्लेयर बेस्ट ऑप्शन रहेंगे, प्लस ख्वाजा शिवली, इन तीन में से ही आई थिंक आप कैप्टन वाइस कैप्टनसी रोटेट करना। अगर आपको लग रहा है कि वन नील नैरो उल्सन विक्ट्री होगी, देन आप यहाँ से डिफेंस से हांग चुंग या टाई किम को भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। और आपको इनमें से बिट गरम या डी डोंग जुंग या क्वाजाई सिबली में जो लग रहा है वो पॉसिबल स्कोरर होगा, एक गोल मारेगा, उसको कैप्टनसी दे सकते हैं। तो ये आप चेंज कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है बोथ टीम टू स्कोर होगा, देन मे बी इन तीन या इन चार में किसी पे कैप्टन वाइस कैप्टनसी रोटेट कर सकते हैं। तो फिलहाल ये डेमो रफ टीम है, जो भी अपडेटेड फाइनल टीम होगी Telegram Channel में अपडेट हो जाएगी, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए।